फोर जी SCHOOL के ऑनलाइन तर्ज़ तालीम में आप तमाम का इस्तकबाल है। मैं हूँ मौलमा गुलनार सरफराज ख़ान। पाँचवीं जमात माहौल का मुताला हिस्सा दुअम, हमारा इर्तिक़ा। सबक नंबर पाँच, इंसान की पेशरफ्त, ये उसका part 2 है। part 1 देखने के लिए हमारे चैनल फोर जी SCHOOL को सब्सक्राइब कीजिए। ग्रोह के किसी फ़र्द के मरने पर उसे दफन करते वक्त ताकतवर इंसान मुर्दे के साथ हथियार, जानवरों की सींग जैसी चीज़ें रख देता था। वो मुर्दा शख्स के जिस्म पर लाल रंग की मिट्टी मिल देता था। इन बातों से मालूम होता है कि शायद उस ज़माने में मुर्दों को दफन करने की कोई रस्म मौजूद थी। ज़माना गुजरने के बाद ताकतवर इंसान के बाज़ गिरोह अफ्रीका से निकलकर बर्र-आज़म, यूरोप और एशिया तक पहुँचे और वो वहाँ रहने लगे। ज़ाहिर है उन्हें मौसमों का मुकाबला करना पड़ता था और ज़िंदा रहने, अनाज हासिल करने के लिए उन्हें नए नए तरीक़े इख्तियार भी करने पड़े। इसलिए उनके ज़माने में ज़िंदगी गुजारने के लिए दरकार हथियारों को बनाने और इनके तरीक़ों में इस्लाह हुई, लेकिन ऐसा होने के लिए हज़ारों बरस का ज़माना लगा। ताकतवर इंसान के मुकाबले में ज़्यादातर तरक्की याफ्ता इंसान को अक्लमंद इंसान के नाम से पहचाना जाता है, जिसका तारुफ़ हम हासिल करेंगे। ताकतवर इंसान और अक्लमंद इंसान कुछ ज़माने तक यूरोप में एक साथ रहते थे। अक्लमंद इंसानों के गिरोहों से तसादुम, माहौल की तब्दीलियों से मुताबिक़त पैदा ना कर सकना जैसी बाज़ वजूहात की बिना पर ताकतवर इंसानों का वजूद ख़त्म हो गया। माहिरीन इस बात को तस्लीम करते हैं कि कार्बन चौदह तरीक़े की बुनियाद पर कहा जाता है कि तकरीबन तीस हज़ार साल पहले ताकतवर इंसान नापीद हो गए थे। कार्बन चौदह ये पुराने क़दीम जो भी बाक़ियात मिलते हैं उनकी क़दामत को जांचने का एक तरीक़ा है। अक्लमंद इंसान अपने से पहले के किसी भी इंसान के मुकाबले में सोचने की ज़्यादा सलाहियत रखने वाले इंसान को अक्लमंद इंसान कहा गया है। इसे ही होमो सेपनीस कहते हैं। सेपनीस का मतलब है अक्लमंद। इसे यूरोप में क्रोमेनॉन के नाम से पहचाना जाता है। अक्लमंद इंसान के बाक़ियात बर्र-आज़म अफ्रीका, एशिया, यूरोप में दस्तयाब हुए। वो अपने कामों की ज़रूरत के मुताबिक मुख्तलिफ़ किस्म के हथियार और औज़ार बनाता था। इस मकसद के लिए वो पत्थर का छोटा सा फल, हड्डी या लकड़ी के खांचे में बिठा देता था। ये देखिए, अक्लमंद इंसान की तस्वीर आपको यहाँ पर दिखाई गई है। इर्तिक़ा के अमल में अक्लमंद इंसान के उज़लात बोलने की सलाहियत पर क़द्र कुदरत पा चुके थे। यानी हमने पहले पार्ट में देखा था कि जो इंसान हुनरमंद इंसान था, वो सीधी पुश्त वाला, उसने बोलने की सलाहियत उसमें परवान नहीं चढ़ी थी, लेकिन जो है वक्त का इर्तिक़ा होता गया और अब जो है इंसान में लिसानी यानी बोलने की सलाहियत फ़रोग़ पा रही थी। वो आवाज़ की नज़ाकत के साथ मुख्तलिफ़ तलफ़्फ़ुज़ को अदा करने के काबिल बन गया था। उसके जबड़ों और मुंह के तमाम अंदरूनी उज़लात की नशोनुमा भी मुकम्मल हो चुकी थी। उसकी ज़बान भी लचकदार बन गई थी, इसलिए वो मुख्तलिफ़ आवाज़ें निकाल कर अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उन्हें ढाल सकता था। वो नज़र ना आने वाली चीज़ों को समझते हुए उन्हें और अपने दिली जज्बात को क़ुव्वत तख़य्युल की बुनियाद पर लफ्ज़ों में बयान कर सकता था।
इसका मतलब ये हुआ कि अपनी बातों का इजहार करने के लिए अक्लमंद इंसान के पास मखसूस ज़बान का निज़ाम मौजूद था। वो ज़ाती मुशाहिदे और क़ुव्वत तख़य्युल की बुनियाद पर तस्वीरें बनाने लगा। वो फ़नकाराना चीज़ें भी बनाने लगा। इसलिए उसे अक्लमंद इंसान और गौर करने वाले इंसान का नाम दिया गया। पाँच अशारिया दो तरक्की पज़ीर अक़ल वाला इंसान और तहज़ीब। तरक्की पज़ीर अक़ल वाला इंसान। अक्लमंद इंसान की गौर फ़िक्र की सलाहियत में मज़ीद इजाफ़ा हुआ और उसे तरक्की पज़ीर अक़ल वाला इंसान का नाम दिया गया। इसे ही होमो सेपियंस सेपियंस कहा जाता है। इसकी ज़हनी सलाहियत और तफ़हीमी सलाहियत मुसलसल बढ़ती गई। तरक्की पज़ीर अक़ल वाला इंसान ही जदीद इंसान है, यानी हम लोग। जदीद इंसान अपनी शक्ल शुबाहत, सेहत से मुताल्लिक़ खुसूसियात में अपने पुरखों से मुशाबहत रखता है। इन पहलुओं को मौरूसी खुसूसियत कहते हैं। मौरूसी खुसूसियत का मुताला करने वाले साइंस को जीनियात या जेनेटिक्स कहते हैं। जेनेटिक्स साइंस की तहक़ीक़ात की बुनियाद पर जदीद इंसान में ताकतवर इंसान की बाज़ अलामत की मौजूदगी की तस्दीक हुई है। इसलिए कहा जा सकता है कि ताकतवर इंसान और अक्लमंद इंसान दोनों जदीद इंसान के मौरूसिया परखे थे। तकरीबन ग्यारह हज़ार क़ाफ़ मीम से दस हज़ार क़ाफ़ मीम के आसपास जदीद इंसान ने मवेशी पालने और काश्तकारी की तकनीक को बेहतर बनाया। इसके पास तरक्की याफ्ता गौर फ़िक्र की सलाहियत मौजूद थी, जिसकी वजह से तकनीकी इल्म में इज़ाफ़ इसलाह और बेहतरी की रफ़्तार मुसलसल बढ़ती गई और वो ज़्यादा सुकूनत पज़ीर ज़िंदगी गुजारने लगा। खेतों में अनाज की पैदावार की वजह से उसके ग़िज़ा में निशास्ता आमेज़ अज्जा शामिल हुए, जिसकी वजह से उसकी ग़िज़ा में कार्बन का तनासुब बढ़ गया। तर्ज़ ज़िंदगी और ग़िज़ाई आदतों में उसकी तब्दीलियों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता उसकी पहले जैसी भारी भरकम जसामत बदल गई, उसके चेहरे मोहरे में भी फ़र्क आ गई। जदीद इंसान को तरक्की पज़ीर अक़ल वाला इंसान नाम दिया गया। ये नाम उसकी जिस्मानी सलाहियतों की बनिस्बत अक़ली और तहज़ीबी सलाहियतों को ज़्यादा नुमायाँ करता है। ग़िज़ा हासिल करना बुनियादी ज़रूरत है, जिसे हर जानदार पूरी कर लेता है, लेकिन जदीद इंसान सिर्फ़ इतने पर ही मुतमईन नहीं था। तख़य्युलात, ज़हनी इस्तेदाद और हुनरमंदी की बुनियाद पर इंसान अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाने की मुसलसल कोशिश करता रहा, जिसकी वजह से इंसानी तहज़ीब ज़ुहूर में आई और फ़रोग़ पाती गई। मवेशी पालने, खेती बाड़ी की इब्तिदा होने के बाद से इंसान ने जो तकनीकी और तहज़ीबी तरक्की की, इसकी रफ़्तार बहुत तेज़ है। इंसान नुमा बंदर से शुरू होने वाली इंसानी तारीख़ की पेश रफ्त को मुख्तलिफ़ मराहिल में तक़सीम किया गया है। हम आइंदा असबाक़ में इन मराहिल की बुनियाद पर इंसानी तहज़ीब के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर गौर करेंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप इसके आगे के असबाक का मुताला भी कर सकें। अपने घर पर रहिए और अपनी तालीम जारी रखिए।